ये akashwani है। अब आप विमलेंदु पांडे से समाचार सुनिए। लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण में दिन में तीन बजे तक लगभग 50 प्रतिशत मतदान हुआ। झारखंड में 60 प्रतिशत से अधिक, हिमाचल प्रदेश तथा पश्चिम बंगाल में अट्ठावन प्रतिशत से अधिक, उत्तर प्रदेश में लगभग सैंतालीस प्रतिशत और चंडीगढ़ में लगभग तिरपन प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया है। ओडिशा में लगभग 50 प्रतिशत, पंजाब में 46 प्रतिशत से अधिक और बिहार में लगभग 43 प्रतिशत मतदान हुआ। ओडिशा विधानसभा चुनाव के चौथे और अंतिम चरण में लगभग 50 प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया है। इस चरण में आज सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश के सत्तावन लोकसभा सीटों पर मतदान हो रहा है। पंजाब और उत्तर प्रदेश की तेरह तेरह, पश्चिम बंगाल की नौ, बिहार की आठ, ओडिशा की छह, हिमाचल प्रदेश की चार, झारखंड की तीन और चंडीगढ़ की एक सीट के लिए वोट डाले जा रहे हैं। इस चरण में प्रधानमंत्री और वरिष्ठ भाजपा नेता नरेंद्र modi, भाजपा के ही अनुराग सिंह ठाकुर, रविशंकर प्रसाद तथा कंगना रनौत, कांग्रेस के मनीष तिवारी तथा विक्रमादित्य सिंह, राष्ट्रीय जनता दल की मीसा भारती और तृणमूल कांग्रेस के नेता अभिषेक बनर्जी प्रमुख प्रत्याशी हैं। आज ही ओडिशा विधानसभा की शेष बयालीस सीटों के लिए भी वोट डाले जा रहे हैं। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश की छह और बिहार, उत्तर प्रदेश तथा पश्चिम बंगाल की एक एक विधानसभा सीट का उपचुनाव भी हो रहा है। इस चरण का मतदान समाप्त होने के साथ ही लोकसभा की सभी सीटों का मतदान संपन्न हो जाएगा। इस बीच लोकसभा चुनाव के लिए मंगलवार को होने वाली मतगणना की तैयारियां जोरों पर हैं। अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम विधानसभा चुनाव के लिए कल होने वाली मतगणना की सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। मतगणना सवेरे छह बजे शुरू होगी। अरुणाचल प्रदेश की 60 सदस्यों की विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी 10 सीटें निर्विरोध जीत चुकी है। सिक्किम में विधानसभा की 32 सीटों के लिए चुनाव हुआ है। दोनों विधानसभाओं का कार्यकाल 2 जून को समाप्त हो रहा है। इन राज्यों में विधानसभा और लोकसभा चुनाव के लिए 19 अप्रैल को वोट डाले गए थे। विपक्षी दलों के नेताओं ने आज शाम बैठक बुलाई है। इसमें विपक्ष के नेतृत्व में आईएनडीआईए गठबंधन मतगणना से पहले की नीतियों पर चर्चा करेगा। इस बैठक में झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, राष्ट्रीय जनता दल के तेजस्वी प्रसाद यादव और आम आदमी पार्टी के राघव चड्ढा भाग लेंगे।
तेल विपणन कंपनियों ने व्यावसायिक एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में उनहत्तर रुपये पचास पैसे की कटौती की है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने बताया है कि दिल्ली में अब प्रति व्यावसायिक सिलेंडर का मूल्य एक हजार छह सौ छिहत्तर रुपये होगा। ये सिलेंडर अब कोलकाता में बहत्तर रुपये, मुंबई में उनसठ रुपये पचास पैसे और चेन्नई में सत्तर रुपये पचास पैसे सस्ते मिलेंगे। इसके अलावा विमान ईंधन एटीएफ की कीमतों में भी साढ़े छह प्रतिशत की कमी की गई है। देश के उत्तर पश्चिम और मध्य भागों में उमस भरी गर्मी से कुछ राहत मिलने का अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार इन क्षेत्रों में अधिकतम तापमान में एक से तीन डिग्री सेल्सियस की कमी हो सकती है। हालांकि पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और मध्य प्रदेश के कुछ भागों तथा उड़ीसा, बिहार और झारखंड में गर्म हवाएं जारी रहेंगी। मौसम विभाग ने पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इन स्थानों पर तापमान 44 से 46 डिग्री के बीच बना रहेगा। आज देश के उत्तर पश्चिमी भागों में गरज के साथ आंधी वर्षा होने का अनुमान है। केरल के उत्तरी भागों में कल शाम से तेज बारिश हो रही है। इससे कई स्थानों पर जनजीवन प्रभावित है। मौसम विभाग ने इडुक्की, त्रिशूर, पलाक्काड, मलप्पुरम, कोझिकोड और वायनाड जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।